ये एक मेहना पहले से रमजान से माउर तयारी कहने पड़ते हैं शूप की ये मालपुआ बनेगा यहाँ पर सुबा पाँज बज़े तक सहरी के टाइम तक आया वाई सब रेश्चेंडी से मावलाब यावलाब ली चार मिनार की हैदराबादी हली कश्मीरी वाइट हनी यह मैंने पहली बार देख रहा हूँ सफेध हनी प्यारों मौपट डालते हैं इसमें साब इसके लिए क्या होता है इसमें अम्बर करन है अम्बर करते हैं व्यावलाब इसमें आपने आपक तक तक प्रदों मेद करते हैं इस गिए दातन्यदक निवहलेगा है आम्बर की आपकी नियावलाब निया तक अम्मदीना आपको दुबारा एक बार फिर महमद ली रोट की सहर करवाएंगे तो जी हाँ वी आर बैक एट महमद ली रोट और इस बार हम आपको दिखाने वाले हैं महमद ली रोट की सहरी जी हाँ सहरी और यहां के जितने डेजर्ट के आड़ा में सबसे आपको रूबरू कराएंगे एक एक आउटलेट पर आपको ले जाएंगे शर्त यह है कि आप बने रहे हमारे साथ आखिर तक इस वीडियो में जरा भी मिस मत कीजिएगा क्योंकि यहां पर दिखने के लिए बहुत कुछ है और हम आपको सब कुछ दिखाएंगे इस वीडियो में तो चलिए चलते हैं मौमद अली रोड की शान देखने आई हमारे साथ दोस्तों सबसे पहले आपको तारूफ कराते हैं यहां की सबसे फेमस और मारूफ आउटलेट रमजान अलमबारक के महीने में सुलेमान उस्मान मिठाएवाला की जो रौनक है इसमें एक अलगी अदाफा हो जाता है जिस अनदर फेमस आउटलेट जस्ट लेक्स तो सुलेमान मिठाएवाला इस काल्डन सुलेट मंडे नाइट साड़े दस बज रहे हैं और स्चिल यहां पर का रश और रौनक इसके क्या कहन है एक से बढ़कर एक डेलिकसी एक से बढ़कर एक आउटलेट और मैं आपको अभी इंट्रिद्यूस कराने जा रहा हूँ यह पूरा मालपुवे का सामाने पता है तब मालपुवे का सामाने पता है और यहां पर पूरे ड्राइफरूट्स है और यह बन रहा है मालपुवे मगर रात तक पुरा खतम हो जाएगा यह अभी एक घंटे में खतम हो जाएगा गाइस यह कितना लिटर होगा यहांपर चालिस से पैतालिस लिटर का मालकुए का जो इंग्रीडियन्स है यह भी एक से दिएड़ घंटे में खतम हो जाएगा उसके बाद फिर और एक लगेगा So guys, you can imagine the huge sale ऐसे एक दिन में 20 खतम हो जाते हैं Guys, एक दिन में 20 खतम हो जाते हैं 45 लिटर का एक है और रमजान मुबारक में एक दिन में 20 खतम हो जाते हैं So you can imagine, आप सोच सकते हैं यहाँपर का आउटपूट क्या है यही है वो मसाला मिल जिसके मैं जिकर कर रहा था आपसे The famous Nourani ka मसाला मिल So, दोस्तों, here I present Al-Hashmiya Medina Dates As you can see, बहुत ही लक्जेरियस और फेंटाबूलस धेट्स है यहाँपर जी हाँ, यह वरी फेमस इन डेट्स और यहाँपर दे है इन हाउस मसाला मिल्क Special मसाला मिल्क with lots of dry food in it और आप यहाँदेख सकते हैं, यह वराइटीज अप देट्स और यह यहाँ पर है, he is the owner of Al-Hashmiya Dates और एक बात और में add कर लूँ, यहाँ बोरी मुलने में इनका एक outlet भी है, बहुत ही लक्जेरियस आउटलेट है, वहाँ पर more than 40 varieties of dates आपको मिलेंगे So having a very finest honey, अलग-अलग तरह के शहद, जिसके शहद मैंने नाम भी नहीं सुना होंगा, यहाँ पर वो शहद की वेराइटीज भी है, चली-चल के आपको एक close look दिखाते हैं, कश्मीरी saffron honey और यह सिद्र, इडिस फ्रम यमन, इंडियन सिद्र, कश्मीरी white honey, यह मैंने पहली एक भी इटम में, इन्हीन अम्हे बीक इन्हे में इंडिस भी नैसे के लिन बनाय अजु़ू के शप्र। एक लेकश दो बनाय होगग के जाव है, यह क्या प्राइटीज स्बश्याँ चे— जानाय होगग के जाय। फो रोबिसा मैजॉबने गां घ्या नैश होगित तक हम और इसकी क्या प्राइजिंग है? 1600 रुपीज पर किलो यू कन भाइ फ्रम अलहाश्मिया तो चिकन का सूप जबान का सूप दिल का सूप और तिल का सूप ये सारे सूप आपको कहीं मिलेंगे तो वो एक ही जगा पहे वो है बडे मिया बडे मिया सिंस 1946 वन अफ दे मोस फेमस और आइकोनिक नेम इन मोगलाई फूड वैसे तो इनकी आउटलेट है कुलाबा में, फोर्ट में और बेंडरा में मगर हम लोग बहुत खुशनसीब हैं कि सिर्फ एक महीने के लिए बडे मिया का आउटलेट होता है ओपन मुहमद ली रोड पे तो यहां की क्या रहुना के हैं क्या डिशिज हैं यह आपको एक करीब से नजारा दिखाते हैं तो चलिए चलते हैं बडे मिया में रहा है गुर्दा भेजा और तिक्का मसाला यह क्या है भाई जी? यह गुर्दा मसाला था फेमस बड़े मिया का गुर्दा मसाला और यह यह भेजा जी हाँ भेजा है किसी ने भेजा या नहीं भेजा और यह चिकन तिक्का मसाला मीरस से खास ट्रावल करके आए हैं बड़े मिया का खाना बड़े मिया बड़े मिया वैसे लकब तो है इनके वालिज साब का मगर हमारे साथ इस वक्त है बड़े मिया मैंने काफी लोगों का रिवीव लिया है लोग दो साल से इंतिजार कर रहे थे बड़े मिया के ओपन होने का और इंतिजार आप खत्म हो चुका है जो फेमस यहां का जो सूप है उसके बारे में हैं बताए कि उसमें एसी क्या खास बात है कि लोग मीरट से दूर दूर से यहां पर सिर्व आपका सूप पिने के लिए यह तो प्यार महबत है जो इतना शूप पीना आते हैं पर दूसी चीज यह है कि यह सूप हमारा मुगलाई शूप है कुछ चैनीज शूप नहीं है एक महिना पहले से रमजान से मौट तयारी करे कर देंए सारी वेड़ीन वगरा जमा करते घथे जिस इन्सके में कुछ तो खास इंडीन होगा कुछ तो खास एडनर सेपी लोग इतने और इतना टेस्टी और इतना जाएक दर कैसे यह भी चुछ वहादा डालता है इसमें इसिके ली जै का हथा इसमें Another famous restaurant at Muhammad Ali Road that is called Chinese and Grill and they are quite famous for Nalli Nihari और इनका चाप गोश जो मुझे बहुत पसंद है और यकिनन आप लोगों को भी पसंद आएगा So this is what I was talking about, the famous Nalli Nihari of Chinese and Grill यहां मेरे पास सामने जो बन रही है वो है पत्थर चिकन As you can see, a stone का बड़ा टुकड़ा है that has been broken into pieces ताकि उसके अंदर से धीमी धीमी आँचावे और चिकन को भरवबर से roast और तंदूर करें So this is the Muradabadi Biryani जो मैं आपसे जिकर कर रहा था The famous Muradabadi Biryani और यह है मेरे पीछे Nalli Nihari Hotel Sahil की famous Nalli Nihari इनके पास है hidden recipe जो है लंबे पाउं जी हाँ the very famous लंबे पाउं of Muhammad Ali Road बिस्मिल्ला कॉर्नर यह बिस्मिल्ला कॉर्नर की रोनके हैं And this outlet is quite famous for Dakhiri, Kalaji, Sikh Kabab, Chicken Tandoori and Malai Sikh आवास थी बुरानपूर के जलीवी के लिए जी हाँ अब very famous जलीवी जो बनती है मावे से तो चलिए चल के देखते हैं बुरानपूर की जलीवी चार मिनार की हलीम इसके लिए आपको हैदराबाद या चार मिनार जाने की जरूरत नहीं है Muhammad Ali Road में आईए और यहाँ पर पाए का सूप और हैदराबादी हलीम दोनों का मज़ा लिए So let's try चार मिनार की हैदराबादी हलीम It's amazing, guys the texture, the texture is soft It's outstanding It's organic एक और वाट तो बनता है महबते जूस वाला The two variant of juice at मिनारा मस्दिर एक है कडिंगड का तर्बूस का और दूसरा है सेप का गोले के शौकी ने उन लोगों के लिए यहां पर इंतिजाम है गोला पॉइंट इंदुस्तान रेस्टोरेंट वैसे तो यह एक मल्टी कुजिन रेस्टोरेंट है बट इस वाइट फेमस फोर छोटे वाले कबाब मैया जी कैसे डर्जन है तीस रुपया डर्जन 30 रुपीस फोर 12 पीस तो यह बहुत से लोग सहरी में खाना पसंद करते हैं लंबे पाउं के साथ तो अगर आप भी शौकीन है तो जरूर विजिट करें लिएंदुस्तान वेस्टोरेंट भांदोली है यह हर जगा अवेलेबल नहीं है और यह रेसिपी है यह कुछ घूम सी गई है जी हां चावल का आटा मैदा और अंडा जो मिक्स्चर है उसकी बनती है भांदोली सांदल जी हां जो बनाई जाती है चावल दूद और मावे से जैसे के बनाई जाती है इटली मगर यह होती है स्वीट और इसका बनाने का तरीका बिलकुल मुक्तलिफ चपते हैं सांदल जो कि बहुत फेमस डेजर्ट है मौमद अली रोड फेमस खिछड़ा कॉर्णर एट मौमद अली रोड पीपल आर एंजोईंग यह कैसा लग रहा है चाज़ा खाने में टेस्टी है खिछड़ा मजा रहा है पास्पूर्ट कॉर्णर तो आप देख सकते है यहां पर गैस की भीड लगी वी माशालला से काफी रहना के है इस गली में और यहां बनती है ते फेमस तंदूरी तिक्का टीतर बटेर भेजा गुर्दा फ्राइ और सब कुछ मरहबा फास्पूर्ट कॉर्णर अनदर फेमस नेम इन फास्पूर्ट यहां बन रहा है दर फेमस नान सेंडिच तो आज इस दो सी मरहबा बहार इतनी भीड है कि मुझे घड़ेरनी की जगा भी नहीं मिल रही है तो आज यहां सी बारा साड़े बारा बच चुके हैं और माशालला रश है और रॉनक है जो थमने का नाम ही नहीं ले तीतर और बटेर जो फॉर्म होता एक छोटी मुर्गी का जो मिलेगा आपको सिर्फ रमजान के महीने पर जी तवा कोरना अव्हां नहीं है यहां प्यामस नहीं में लेफ तेर यहां लेगा शेचर्ट और सिर्फ यहां जोखी नहीं नहीं है वोन मोर फेमस नेम इन मोगलाई क्यूजीन इस माशाला क्यूजीन एट मॉहमद अली रोग है बटेर हां यह बटेर आपको रमजान महीने के अंदर ही मिलेंगे यहां पर और यह मुर्गी से थोड़ी सी छोटी होती है और खाने में भी बहुत लजीज होती है तो अगर आप का मज़ा चखना चाहते हैं तो आ सकते हैं माशाला क्यूजीन एट मॉहमद अली रोग वेर यू के एंज्वाइड अनलिमिटेड मोगलाई एंद तंदूरी देशिस आये तर आये मस् रेस्टोरंट जो बहुत ही फेमस है महमद अली रोड पे और इस मोगलाई तंदूरी ए यह कितनी फेमस है यकीन आप लोगों को हमारा यह एपिसोड दूसरा वाला महमद अली रोड का पसंद आया हो कोशिश की है महमद अली रोड की गलियों का नजारा आपको घर बैठे दिखाने का तो दोस्तों जिन लोगों ने हमारे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं कि यह तो फ्लीज गो अहेड एंड दू सब्सक्राइब तो अबर चैनल देडिज ग्रेस नेटवर्ग व्लॉग्स और हमें कमेंट करके बताईए कि हमारा व्लॉग आपको कैसा लागा जल्दी मिलेंगे एक नई जगा पे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए अलाफिस सब्सक्वार के लागा कुणा सब्सक्राइब है